मूदी ने आज अंतरिक्ष में एक बड़ी सफलता हासिल की है और लेकिन दिपच्छ की तरफ से ये मुद्दा बनाया जा रहा है क्या तहेंगे इस पर कि इसे कैसे आप परिभाशित दरेंगे कि सरानी की आभी कछ कर रहा है काफी समय पहले से इसको वुटिया रहा था यह जो है कि इसके गास के लिए जो भी ने किया है उसी तुर्च लेकिन दिपच्छ यह कर रहा है कि चुनाओ के समय में इस तरह से करके चुनावी लाब लेन का एक हिसाब किताब थिया जा रहा है से क्या मानते हैं कि इसे दिखते हैं चुनाव चल रहा है थे इस पर आप क्या कहेंगे क्या मानते हैं कि जो सकार हैं जो यह कह रहे हैं, तो यह क्या सही है? आपका क्या मानना है कि जो इस समय हो रहा है चुनावी लाब लेने के लिए ऐसा भी पच्छा कारोप है? इस समय जैसे चुनाव का माहौल है तो आपको क्या लगता है किस बार कौन आ रहा है इस चुनावी लाजनी से नहीं जोडा जाना चाहिए यह कोई करता है तो उसका भी लोगता ना चाहिए यह और बात सामने आती है कि यहां जो यह प्रमुख है सास्थान है जहां हम आप से बात कर रहे हैं कौलापूर वो ग्राम पंचयाय ताता है जहां पंटितिन द्यालुपाद्याय स्यामा प्रसाद मुकरजी पंडिता तल जीहारी बात पर यहां तक कि इसी गाउं में नरें कि आप क्या मानते हैं इस गाउं को लेकर के अजो अभी चुनाओ चल दहा है सरकार की तरफ से अभी तमाम काम किये जा रहे हैं चाया तंकियों को मारना हो या कोई भी बात हो तो कितना जोर कि इसको देखा जाए राजनीत इसे कि यह पहले क्यों नहीं हुआ ऐसा अभी अपना पहले कांग्रेस उगए अपना कर दियो होती वही बाब आई लेती तो अभी क्या मानते है कि देश में अच्छा काम है यह अच्छा कार किया है और उसकी प्रसंसा होनी चाहिए उसको सबको बोड़ देना चाहिए सर्जीकल स्टाइप पे सबूत मांगे जाते तो आप लोग मदाता है यह जो चाहिए जो अपने कमरें बैटके बता रहे हैं कि एग दी नहीं मेरे आपको क्या लगता है कौन मजबूत है आगे आने वाले समय में जनता अप इस पर भरूसा जताएगी कैसा अच्छा को देखते हुए इस समय मोजी को प्धामंत्री तोर बनना चाहिए, लोगों को बनाना चाहिए देज का ही तिसमें, और ये जरूरी है, क्योंकि विपक्ष में भी कोई पीयम का उमीद्वारा ही नहीं है, भी महाँ पर भड़िया घसान है, बाद में ये लडाई होगी किसकी बनी किसकी नहीं बनेगी, और बाद में ये सरकाद च बना चुनाओगा, देज को पर 500 अश्या आएगी, बना जमता परशान होगी, इसलिए मोदी को ही कोण महमत, कोण महमत से बनाया जाएगा, आपका सुबनाम, लाल चन्मिस्रा, इस समझ चुनाओग चल रहा है, तो कैसा लग रहा है कि काफी काम हो रहा है, आतंकवाद का मस में उसका सही जवाब देते हैं, आपको आगे आने वाले समय में क्या लगता है, मिलकुल भाटवारी सरकार बनेगी, और इसमें क्या लगता है, किसकी बनेगी कछी बनेगी, बनेगी और किसकी बनेगी और निश्चित रूप से मैं कर सकता हूं कि सांसत विधायक श्री रविनात्रिपाठी जी अगर भदो ही लोग समद छेत्र से सांसत का टिकर पाते हैं तो निश्चित तोर पर यूपी की राजनीच का एक सिथ भाजपा के जोली में जाएगा ये निश्चित है रविनात्रिपाठी जी जो उनके बस्पा के प्रभारी महागडवंदन के प्रभारी रविनात्र रंगनात्र मिस्रा मिस्रा को इन्हों ने 30,000 उतों से तीसरे नंबर पेव की जाता है और बड़े अंतर से रविनात्रिपाठी जी ने लोग भीट्या के बलपत उन्होंने रविनात्रिपाठी को 30,000 उतों से रहा है तो हमारे हाँ लोगसभा चुनाव जीतने में कोई कोई दिक्कत नोगे प्रभल वो दावेदारी हैं और उनकी हर जाती में हर कौम में उनकी पकड़ है और यहां तक की विदान सभा के चुनाव में घडबन्धन में खड़े इमिद्वार को उन्होंने 30,000 वोटों से पिछ पाठी को देखना चाहते हैं और जोहें सब के दर्वाजे जाते हैं और गई बंधन्धन चाहे जोगी हो चाहे जिस काम में हो उनको सब बलाते हैं अब का आप बदों ही लोगसभा से किसे प्रत्यासी के रूप में देखना चाहते हैं